आप देख रहे हैं Life 7 नमस्कार Life 7 विसेश में आपका स्वागत है मैं हूं ग्यान रजन दोस्तों विसेश में आज हम चर्चा करेंगे एक बार फिर धुल्लू महतों के सरजूराय पर बिगरे बोल दोस्तों लगातार आप देख रहे हैं कि जब धनवाद लोकसभा का चुनाव होना था और उस सरजूराय ने बगावती तेवर अपनाए थे धुल्लू के खिलाफ मुर्शय खुला था तो उस समय भी कई तरह की चीजें आपको देखने को मिली थी धुल्लू वर्से सरजूराय और फिर एक मरतवा अचानक जो है सो वैसे समुदाय के कारिक्रम में सामिल होने के लिए धुल्लू महतों जमसेतपूर पहुंचते हैं औ जमसेतपूर पहुंचने के बाद उन्होंने जम कर सरजूराय के खिलाफ आग उगला और ऐसे ऐसे बातें कही जिस बातों को लोकतांतरिक प्रक्रिया में अगर आप लोकसभा या विधानसभा के कारवाई कभी देखते होंगे तो उसमें ऐसे सब्दों को इस पंच करा दि जाती है इस तरह की चीजें धुलू महतों ने सर्जूराय के खिलाफ कही और भी कई बाते कही जातिगत आरोप की वैसियों को हरिजनों को आदिवासियों को सर्जूराय देखना नहीं चाहते हैं यह कई तरह की चीजें कई तरह के आरोप दुस्ट वेक्ति हैं या और भी जो चीजें मैं कह नहीं सकता मैं आपको सुनाता हूं पहले कि सर्जू राय के बारे में डुलू महतों ने क्या कहा। सकता है क्योंकि लगातार जबसे हमारा ग्यान है और हमें राज्षिमिति झेत्र का भी ग्यान है समाजिक धार्मिक झेत्र ग्याने कभी भी धर्म और सद पर चलने का प्रियासियो wonderful since सत्त के राश्टे पर चलने वाले लोगों को प्रीशान करने का काम किया है? और इसका जबाब बहुत जल्द इनको मिलने वाला है और परभुने चाहा तो बहुत जल्द के जेल भी जाँए इसका बहुत जल्द आपके सामने इनका सचाई सामने आएगा मैं बताना चाहूंगा कि इन्होंने लगातार जब से राजमतिक छेत्र में कदम इन्होंने डाला हो तब से लगातार ओविसी, दलीद, गरीब, पिछड़ा, बनियाबर के लोगों के पीछे लगातार ही पड़ा है इसका जीता जाकता ओढरन आप जमसेटपूर में भी देखे होंगे, राची में भी देखे होंगे, धनबाद में भी देखे होंगे, यहाँ जहां पे आर्थीक सुरोत कमाने के लिए इन्होंने लगातार वैसे व्यक्ति को परिशान करने का काम किया है जो सत्व धर्ण गरास्ते पर चलकर राजमितिक छेतर में लगातार काम किये एक दिन भी आप एक भी एस्टेक्टमेंट इनका अपने जीवन काल में दिखा दिजिए यहां के बड़े-बड़े माफिया जारखन में एक से बड़े-बड़े माफिया है जिनका काम ही हत्या करना, रंगारिया सुनना, मढर करना, लूट करना, बड़े-बड़े घटना का अन्जाम देना वो इसे लोगों के खिलाब कभी भी आज तक देने का काम चुनाओं के समय में हमारे जितने भी हर समाज के लोग के साथ साथ खास करके ओबिसी, बनियाबर्ग, दलीद, गरीब, सोसी, प्लीद, लोग ने इनका अस्री चेहरा को देख चुका है, समझ चुका है बैख्तिगत लाब के लिए सिर्फ काम किया है, इसका जबाब बहुत जल्द मिलने वाला है और मैं इन्हें चुनोती देता हूँ, यह तो बोलते हैं जारकंड के बहुत मंदार निश्टा पान नेता हैं, यह तो वहाँ से भागे धनबाद से, धनबाद से न्हें चुनोती दिया था, कि धनबाद लोग सभाद चुनावी लड़ने के लिए बहुत इच्छा जाईद कि करने के लिए काम करते हैं, यह कार्पूरेट लोगों को भी बिलेकमेलिंग करने का काम करते हैं, बड़े-बड़े अपने एक जनहीत का मुत्ता कभी इन्होंने कभी कोस्चन किया ही नहीं है, यह सिर्फ बड़े-बड़े उध्योग पती के खिलाप पिछे पढ़ना, बड करने के पिछे पढ़ना, कभी एक फैक्टरी लगाने का परियास नहीं किया कि यहां पर उद्ध्योग लगना चाहिए, जंसेत पूर्ज हारखन धनबाद में कहीं उद्ध्योग लगना चाहिए, इसका एक भी कुस्चन आज तरह नहीं किया होगा, मैं भी लगातार बागम अबर कबर पर इनका पर जाने वाला है, उसके बाद भी गलत और पाप करने के लिए छोड़ाने है, इसलिए मैं छेतर के तमाम जंता ज्यारखन वासुल से आगर करना चाहिए, ठासकर के यह चुनावल लड़ने जा रहा है, जंसेत पूर कहां से लड़ेंगे, उन सभी तम देखिए ये तो बात की बात है, मगर वो ऐसे व्यक्ति बहुत पुरियास किया है, बहुत पार्टी माने के लिए भाजपा में बाने के लिए, इसे लोग को भाजपा में जगह नहीं है, दूस्तों और बैमानों का जगह भाजपा में नहीं है, इसलिए आपने देखा कि य इनका कल्यान होने नहीं जराब। सर्चा करने के लाए और अभी आपने सुना कि धुल्लू मातों ने सर्जू राए के बारे में क्या कुछ कहा और जब इस बावत सर्जू राए से बात की गई तो सर्जू राए ने क्या जबाब दिये पहले मैं आपको वोज भी सुनाता हूँ धुल्लू मातों जैसे लोग जिसके खिलाब बोलते हैं तो समझे उसके अच्छे दिना रहे हैं मैं धनबाद गया था और वहां बागमाराच छित्र में तिन्चार गाउं के लोग आए लेड़ी डूमर है दरदा है वहां के लोग ने बताए किस तरह से करें दो सब एकड़ जमीन किसानों की जवर्दस्ती इन्होंने दिवाल जेल की दिवाल इतना उच्छा दिवाल खड़ा करके उसको घराबंदी में ले लिया इनके अपने गाउं ले गए इनके अपने खास जो गोतिया द्याद हैं अस असल लगी होती सब्सक्राइब मार्पिट किया उन्हों के साथ क्योंकि इनके खिलाफ मामले में वह गवाह तो उन सबों को मैंने कहा था कि मैं आपको नया दिलाऊंगा और लेड़ी डूमर और दरदा के लोगों से उन्हें वादा किया है कि इनके चंगुल से आपकी 200 वे करके रिपूर्ट दिया है क्या दिया है पता नहीं चुनाव से हमनों निवरित होते हैं तो इस सब मामले में जाकर जो मैंने वादा किया है लेड़ी डूमर और दरदा के लोगों को पूरा कराऊंगा उसमें 90% लोग पीश्रे जाती के हैं और उसका 50% इनका जो अपना है उसके लोग है आज लोगो ने मुझे फोन किया था भी थोड़ी दर पहले कि हम लोगो जमसेतपूर आएंगे और डूलू मातों क्या है इसका बख्या हम लोगो धेड़ेंगे जमसेतपूर आकर तो इनकी इनका जो अत्याचार है वह अपने गोतिया द्याद के उपर है अरुसेंकों के उपर है ये कहां किसी फारवर्डे खिलाफ में लड़ते हैं ये तो मेरे खिलाफ ये बोलते हैं इससे मेरी साख बनती है बढ़ती है और मैं सुन रहा था उसमें कुछ आपती जनक सब्दों का वह इस्तमाल किया उन्होंने तो मैं एक बार फीर वीडियो द दमीत साजी समझेंगे उन तक भी वीडियो जाएगा कि अपने सांसत को नियंत्रित नहीं करेंगे तो हम लोग तो उनके खिलाप पर जो लोग उनको लेकर रहां आए हैं उन लोग की भी हम लोग पोल खोलेंगे और क्यों ऐसा लोग कर रहे हैं ये भी हम लोग बताएंगे देखिए चुनाओ की वे समय लोग इस तरह की हरकत करते हैं जिनका नहीं स्वार्थ रहता है ऐसे लोगं को बुलाते हैं ये कोई आश्चाजनक नहीं है अगर ये आए हैं तो एक काहोत है ने कि सूप किसी वो कोसे तो कोसे चलनी भी कोसती है इसमें हजार छेद हैं तो वह लोग लेकर आये थे जो लोग वहां उनकी इद्गी थे सबकी तस्वीर सामने आ गई है वो कौन लोग थे उनका उदेश से क्या था उनको ले आने का यह भी समझ में आ गया है तो मैं तो कर रहा हूं लेटी दुमर दरिदा इनके गाउं के लोग ही एक जजन लोग मेरे पा लेगा इसलिए मैं उनके इस वीडियो के खिलाप में कानूनी करवाई पर भी विचार करूँगा और उनको लीगल नोटिस बेजूँगा इसके लिए क्योंकि इस तरह से मन बढ़ते जाएगा ऐसे लोगा और मैंने इनके खिलाप जो कहा है तत्य पराधारित है पैटालिस है अमना जो अभियान है वो अभियान सफल हो रहा है और अमना निसाना सही जगह पर लग रहा है तो दोनों ही नेताओं की बातों को आपने सुना अब ज़रा गौर कीजिए किस जब से ढुलू महतो सांसत बने हैं तब से कोई ऐसा सप्ता नहीं होगा जब ये बयानों के माद्यम से विवादों के घेरे में नहीं आते है अब इनको लगता है कि भारती जनता पार्टी ने उनको धनवाद से टिकट दे दिया तो वो बेताज बातसा हो गए पहले तो ये चर्चा थी ढुलू महतो के बारे में कि वो जिस विधान सभाद छेतर में धनवाद संसदिये छेतर के अंतर गज जाते थे वहाँ नेताओं की पीट ठोक के बोलते थे टिकट दिलवा जूँगा इस बाद टिकट आप ही को मिलेगा ये चर्चा आम थी और ये भी कहा जा रहा था कि ढुलू मैं तो जो है सो उनको अपने अलावा जो है सिर्फ इमानदारी उनके अंदर कूट कूट कर भरी हुए बाकी सभी नेता ब्रस्ट हैं आपको याद होगा कि पहले उन्होंने जो सांसत थे निवर्तमान सांसत जो धनवाद के हैं पी एंज सिंग उनके खिलाब राजसिन्ना के खिलाब बयान दिया था दोस्तों जो भी जारखन की राजनीत को नजदीक से देख रहे हैं उनको पता है कि पी एंज सिंग पर दाग लगाने वाला कोई वेक्ति नहीं है बेदाग बादसा हैं वो अपने चार दसक के राजनितिक केरियर में उनके उपर कोई ऐसा दाग नहीं लगा है उनके सवभाव को उनकी सालिंता को उनकी मांदारी को किसी के सर्टिफिकेट की आवसकता नहीं है और वैसे नेता पर ढुलू मैं तो कहते हैं कि रंधीर वर्मा चौक पर इसलिए नहीं आये कोईला वेवसाहियों के खिलाफ कोईला कारोबारियों के खिलाफ जब वो आंदोलन कर रहे थे जो ब्लैक करते हैं कोईला का जो काला कारी करते हैं कोईला का या तो वो उनसे डरे हुए हैं या फिर उनको उनसे मिलता होगा राज सिन्ना के बारे में भी यही कहा था आपको याद होगा जब वो विधायक थे तो विधान सभा का जब भी सत्र चलता था तो उस सत्र में ढुलू बावू पूरी तरह से तातकालिंग एसपी जो थे धनवाद के उनके खिलाब आग उगलते थे कोईला चोर उनको कहते थे अब देखिये ना जिसके उपर जिस वेक्ती के उपर आरोंपो का अदसतक हो वो ब्रस्टाचार और बैमानी के खिलाब दस्तक देता है तो ये थोड़ा अपच लगता है पचास से माग जादा मामले हों सांसत बनने के बाद उनके घर के बगल में जिस तरह से उनके लोगों ने एक महिला के साथ एक लड़की के साथ किया था ये सभी को याद है किस तरह से जमीन हरबने की बाते सामने आई हुई थी ये सभी लोग देख रहे थे वो जहां भी जाते हैं वहां उनको लगता है कि जो भी लोग है अब अनूप सिंग के खिलाब उन्होंने बयान दिया वो कारों में जाकर के राजनितिक पर्तिद्वन्दा है अनूप सिंग क्या करते हैं सभूत है उसको उजागर किजिए लेकिन आपको ये भी जवाब देना होगा कि जो पचास से ज़्यादा केस आपके उपर लधेर हुए है वो किस मामले में हैं क्या जारखन ना दोनन के केस हैं क्या वो मामले जो हैं आपने जो है सो जनता की आवाज उठाने के लिए मामले लिया था क्या बंबावी जनता की आवाज के लिए किया जाता है लोगों की पिटाई आपके कारिकरताओं के द्वारा जनता की आवाज के लिए किया जाता है और भारतिय जन्ता पार्टी चुप है सबसे बड़ी बात ये है कि वैसे नेता पर सरजुराय की बात तो बाद में करें पी एन सिंग जैसे नेता पर जो प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं भाजपा के तीन-तीन मरतवा विधायक रहें तीन-तीन मरतवा सांसत रहें राज में सिख्षा मंत्री रहें उद्योग मंत्री रहें और उनके बारे में बोलने के बाद भी भारतिय अंता पार्टी के लोग जो संगठन में बैठे वे लोग हैं वो कोई किसी तरह की बातें किसी तरह की कारवाई उनके उपर नहीं करते अपनी टाइगर सेना चलाते हैं देश में एकी सेना आस तक तो मैंने जो पढ़ा था जल सेना, थल सेना और वायू सेना और तीने के तीनों के परमुक होते हैं रास्टपती महोदिया और यहां एक टाइगर सेना चलती है धनबाद में, उस टाइगर सेना के पर मुखे ढूलू मातों, कहां से ये टाइगर सेना चल रही है, कहां से हस्चित्व में आया एक टाइगर सेना का, क्या देश से इतर भी सेना तयार किया जा सकता है, और वो चल रहा है, वर्सों से चल रहा है धनबाद में कल के बयान में डुलू मतों ने एक बाते कही कि रिकार्ड मतों से चुनाओ जीता डुलू जी भूल गे बागमारा विधान सभा के चुनाओ 700 कुछ वोटों से जीते थे यह चुनाओ आप नहीं यह चुनाओ मोदी जी के नाम पर जीता गिया है और यह लगातारी इस तरह की चीज़ें आ रही है भाजपा यह कहती है कि सभी समाज के सभी वर्क को लेकर हम समाहित करके चलते हैं और खुले आम उनके सांसत जो है जो जातिवाद की बात करते हैं और उस पर कुछ बातें नहीं होती है यह इस्थिती बनी ही है जम सेथपूर में जा करके डुलू मातो जो है वैसे समाज को कहते हैं कि सर्जुराय को चुनाव जीतने नहीं देंगे यह अलग विसे है आप मजबूत होंगे आप जाईए काम कीजिए चुनाव उनको नहीं जीतने दीजिए लेकिन कैसे आप उनके विरोध में काम करेंगे जबकि जनता दल युनाइटेड एंडिये गटबंधन में जनता दल युनाइटेड को भी सर्जुराय जो जनसेथपूर पुजवी से चुनाव लगना चाहना है पुर्वी या पस्समी से एक सीट मिल रहा है आप रोक लेंगे और ये इस्थिती बना के रखे हैं जिस जगह जहां के पुलीस पदाधी कारी कारवाई इनके खिलाब करते हैं वो भरस्ट हो जाते हैं अब वो कारों के एस्पी कोई पिछली दिन होने उन्हें बुरा भला कह दिया मानिय होने का ये मतलब नहीं होता है कि आप जो चाहें जैसा चाहें डंटा हांकते रहें जन्ता को जबाब तो दिजीए कि जो 50 मामले आपके उपर हैं कौन सा किस चीज का मामला है कौन से आंदोलन में आप जुरे हुए थे जनता के किस चीज़ की आवाज को लेकर कि आप आंदोलन कर रहे थे कोईला खदान की बाते जो आउट्सोर्सिंग कमपणी की जो बातें आ रही है वो कौन सा जनता से जुरा हुआ मामला है जमीन हर अपने का जो मामला जो F.I.R. लॉज किया गिया है वो कौन सा जो है सो वो मामला जनहित का मामला था जो लगाया गिया है तमाम सवाल उठते है बहराल अब सरजुराय कोट में जाने की बात कर रहे हैं देखना है सरजुराय आगे क्या स्टेप उठाते हैं दोस्तों, चारा घोटाला का उजागर करने वाले भी सरजु राही थे, मधू कोरा कांड का भी उजागर करने वाले सरजु राही थे, और इन दोनों कांड की परनीती आपने देख ली है, आज भले ही कॉंग्रेस के पूर प्रदेश अध्यक्ष अपनी सीट को मजबूत करने के लिए सर्जू राय के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हूँ डॉक्टर रजे कुमार और ये कह रहे हूँ कि वो परिनती तक नहीं जाते किसी भी चीज का लेकिन डॉक्टर रजे कुमार को ही बताना चाहिए कि वो किन मुद्दे को लेकर के आज तक आगे बढ़े हैं मैं कोई सर्जू राय की वकालत नहीं कर रहा सर्जू राय सक्षम है बात तब आती है जब भारतिय जनता पार्टी में वैसे नेता जिनके उपर कोई किसी तरह का आरोप नहीं हो और एक कहावत है ना चलनी दूसरे सूप के जिसमें खुद बहत्तर छेद और यही इस्तिती भारतिय जनता पार्टी धनबात में हुई और धनबात के सांसत अब जमसेत्पूर में जाकर के तीन बजा रहे हैं धोलक नहीं बजा रहे हैं तीन बजा रहे हैं क्योंकि जिस तरह की बातें उन्होंने के वो तीन बजाने के समान और ये नया नहीं है जब से ढुलू महतो विधायक बने हैं उनको अपनी जान का खत्रा रहता है सदन में हमेशा जान का खत्रा है का मुद्दा उठाते हैं गरीब का बेटा हैं, किसान का बेटा हैं लेकिन संपत्ती देख लीजिए यह तो राजनेताओं की एक फितरत हो गई है कि मैं गरीब का बेटा हूँ, किसान का बेटा हूँ लेकिन अरपों की संपत्ती रखता हूँ भगवान ऐसा, किसान ऐसा गरीब सभी प्रदेश में दे सभी जगदे, जिसका बेटा अरपती हो, खरपती हो और ये इस्तिति चलती है और ये इस्तिति सवाल करते हैं खास करके भारती जनता पार्टी जिसकी एक विचारधारा है लोग उसके विचारधारा से जुरे हैं और विचारधारा का ही परिणाम था कि जारखंड में एक मरतबा जो है 25 लाग से जादा लोग भारती अन्ता पाटी में सक्रिये थे भारती अन्ता पाटी के आदर्स, भारती अन्ता पाटी के जो उनका जो सोच था उसको लेकर के जनता ने देश भर की जनता ने भारती जनता पाटी को दो सीट से उठा करके 303 सीट तक पहुँचाया और उसके लिए ऐसा कुछ नहीं था कि बहुत बड़े कालखंड लगे तीन दसक के भीतर ढ़ाई दसक के भीतर अगर कोई पाटी दो सीट से बढ़कर 302 सीटों तक 303 सीटों तक पहुँचती है जाहिर है कि लोगों का जुका उसके साथ हुआ तभी वो पाटी आगे बढ़ी और जिस पाटी को सीचने में अटल बिहारी बाजपई, लाल क्रिस्ना अडवानी, नरंद्र मोदी, अमित्सा, राजनाज सिंग, नितिन गटकरी जैसे नेता लगे हो मुडली मनहर जोसी जैसे नेता हो, सुस्मा सुराज जैसी नेता हो जिनके वक्तब्यों को सुनने के लिए आज भी लोग आज भी यूट्यूब चैनल देखेंगे तटल बिहारी वाजपई जी के भासन को लोग सुनते हैं आज भी देखेंगे लाल कृष्ण आडवानी जी के भासनों को सुनते हैं सुस्मा सुराज के भासन को सुनते है लेकिन अब के भाजपा नेता का जो वक्तब आता है वो भी आप सुन चुके हैं क्या डिटोरियेशन इतनी ज्यादा होती है सत्ता आने के बाद नेताओं के अंदर में और यही स्थिती रहा तो जो लोग जुरे थे भारतिय जनता पार्टी की सूचिता को लेकर के भारतिय जनता पार्टी के नीती सिध्धानतों को लेकर के और वो चीजें देखने को मिल र रहा है अब जरूरत है कि संगठन में बैठे लोग इस चीज को देखें एक और दिल्ली में बैठक होती है गटबंधन करने की जनतादल युनाइटेड आजसू और भाजपा मिलकर चुनाओ लड़ेगी और वहां दिल्ली में गटबंधन की बात होती है और यहां जा करके सेथपूर में जा करके क्या पार्टी ने इतनी छूट अपने सांसदों विधायकों को दे दी है कि संगठन से इतर जा करके वो बाते करें क्या पार्टी के अंदर यह अनुसासंद हींता का मामला नहीं बनता है अगर अनुसासंद हींता का मामला बनता है तो प्रदेश कठन बैठे हुए लोग अब तक क्यों नहीं कोई कारवाई कियें एक मर्तबा नहीं सर्जु राय की बात को माइनस कर दीजिए अन इन लोगों के खिलाफ जिस तरह से बयान आये हुए थे पिछले दिनों उस पर क्यों नहीं कारवाई हुई कारवाई ही थी राज सिन्ना को नोटिस हुआ था जयन सिन्ना को नोटिस हुआ था सामंतवादी प्रविर्थी के लोग है भाई वो लेकिन OBC हो गए तो भाई हम किसी को भी कुछ कह सकते है उसमें सामंतवादी नहीं आता क्योंकि मैं OVC हूँ मैं कह सकता हूँ और ये चीजें जो है सो भारती जंता पार्टी के भीतर नहीं थी मैं भी पिछले 25-30 वरसों से भारती जंता पार्टी की राजनीती को देख रहा हूँ पत्रकारिता में रहा करके ऐसी स्थिती देखने को नहीं मिलती थी कि जिस नेता को जिस विधायक को जो मन में आए जिस मंत्री को जो मन में आए जिस सांसत को जो मन में आए वो पार्टी की विचारधारा से अलग जा करके वो बयान दें कमसकम बावुलाल मरांडी जैसे प्रबुद नेता भारती इंता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं संगठन का लंबा अनभव है साय जारखंड में कि राजनीती में संगठन चलाने का उत्रा लंबा अनभव किसी नेता के पास नहीं है उमीद करते हैं कि बावुलाल मरांडी जैसे नेता या लच्मी कान्त बाजबेई जी जैसे नेता जो है भारती इंता पार्टी प्रदेश में वो इस तरह की चीजों पर कमस-कम अंकुस लगाए ताकि भारती अंता पार्टी के विशे में जो लोगों के मन में एक धारना है वो धारना टूटे नहीं बहराल आज की विशेस में इतना ही आप हमारे साथ जुरे रहें हमें लाइक करें, सबस्क्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार